तो गाइस यहाँ पर हर रोम में कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं जो उस रोम को सारी रोम से अलग बनाते हैं। जैसे यहाँ पर हम बात कर ले मेम यूआई की, तो यहाँ पर परफॉर्मेंस को डिग्रेड करना हो तो आप मेम यूआई को इंस्टॉल कर सकते हैं।
अबे साले।
अच्छा ये बेइज्जती हो गई, हमने को तारीफ कट। सो देवियों सज्जनों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है लेके आए एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो। और आज इस वीडियो में बात करने वाले तीन ऐसे ज़बरदस्त फीचर जो आपको MIUI वाली रोम में देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से जो है लोग MIUI को डाल के रखे हैं अभी तक जिन्होंने भी डाला है। सो उन फीचर्स के बारे में हम बात करेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए ताकि आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाए। अगर चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने का, चैनल पे MIUI फेंक के मारो या कोई भी कस्टम रोम फेंक के मारे, चैनल सब्सक्राइब हो जाना माँगता है और वीडियो को लाइक करने का। सो गाइस बिना कोई टाइम इसकी चलिए लेट्स बिगिन। सो गाइस यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले आप सभी से पूछना चाहता हूँ कि आप कौन से ब्रांड का फ़ोन यूज़ करते हैं, इससे पता चलेगा हमारी ऑडियंस में है जो कितनी वैरायटी है। सो गाइस नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। सो यहाँ पर बहुत सारे लोग मुझे बोल रहे थे आप MIUI की बुराई ही करते रहते हो, आप ये हो वो हो। तो यहाँ पर MIUI की बुराई हम तब करते हैं जब वहाँ बुराई करने वाला कुछ काम किया है। हम सच्चाई दिखा रहे लोगों को, परफॉर्मेंस डिग्रेड हुई है तो हुई है, वही चीज़ हमने आपको बताई है। बट यहाँ पर कुछ अच्छी बातें भी मैंने बोलता हूँ, जैसे कि Customization अच्छा है, हमेशा बोला है मैंने, बट आप लोग को वो चीज़ सुनाई नहीं देती है। परफॉर्मेंस के बारे में बुरा बोला, आप वही चीज़ सुनते हो और उसी पे रिएक्ट करते हो, ये चीज़ गलत है। जब कुछ चीज़ अच्छी हो रही है तो हम अच्छी बताएंगे, जब नहीं हो रही होगी अच्छी तो हम नहीं बताएंगे। डेफिनेटली हम यहाँ पर सच बोलेंगे। सो आज हम यहाँ पर ऐसे ही तीन जो best features लगते हैं मुझे MIUI के, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो गाइस यहाँ पर जो पहली चीज़ है वो है इसका MIUI theme store. सो यहाँ पर जो थीम स्टोर है और फ़ोनों में भी आपको देखने को मिलेंगे, बट MIUI का जो थीम स्टोर है वो काफ़ी अलग है, काफ़ी वाइड वेराइटी ऑफ रेंज यहाँ पर आपको मिल जाती है। यहाँ पर हम बात करें फॉन्ट चेंज करने से, वॉलपेपर चेंज करने से लेके बूट एनिमेशन, बूट ऑडियो, ये सारे ऑप्शन भी जो है आपको मिल जाते हैं MIUI के थीम सेंटर में। यहाँ पर आप वेराइटी थीम्स तो इंस्टॉल कर ही सकते हैं, उसके साथ साथ यहाँ पर अपने हिसाब से कोई एक थीम बना सकते हैं कस्टमाइज करके। सो यहाँ पर बूट एनिमेशन किसी और थीम का लगा सकते हैं, आइकन किसी और का लगा सकते हैं, एंड बूट ऑडियो किसी और का लगा सकते हैं या अपना भी लगा सकते हैं। इवन यहाँ तक के फीचर्स आपको मिल जाते हैं इस थीम स्टोर में। सो यहाँ पर जो थीम स्टोर है काफ़ी अलग है। ऐसा थीम स्टोर मेरे को नहीं लगता किसी और फ़ोन में या किसी और यहाँ पर रोम में आपको देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर हमें MIUI के थीम स्टोर में देखने को मिलता है। प्लस यहाँ पर थीम स्टोर का जो यूआई है वो भी काफ़ी अच्छा है, यूज़र फ्रेंडली यूआई है, एंड यहाँ पर आपको बहुत सारी थीम्स देखने को मिलती है। ये one of the best theme store है जिसमें आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा थीम्स देखने को मिलेगी। सो आप यहाँ पर डिफरेंट वेराइटी ऑफ थीम्स को ट्राई कर सकते हैं अपने फ़ोन में, जो कि और किसी फ़ोन में मेरे को नहीं लगता मिलते होगा इतना। सो गाइस यहाँ पर जो दूसरा पॉइंट है वो ये है कि हमें कोई भी यहाँ पर एक्स्ट्रा ऐप इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है Customization के रिगार्डिंग। तो जैसे कि आप सब जानते हैं जो मेम यूआई आती है, MIUI मतलब वो भरे हुए ऐप्स के साथ आती है, तभी परफॉर्मेंस गिर जाता है।
No, never.
Not.
सो, यहाँ पर कोई भी हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा ऐप डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम बात करें यहाँ पर Customization या कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं जो हम कस्टम रोम में मिस करते हैं, जैसे यहाँ पर बात कर ले app lock, dual apps, second space, floating window, ये सारे फीचर्स जो हैं हमें जो कस्टम रोम में देखने को नहीं मिलते, हमें अलग से कोई एक ऐप डाउनलोड करना पड़ता है इन सब फीचर्स को इनेबल करने के लिए। कुछ कुछ कस्टम रोम में कुछ फीचर्स मिल जाएंगे बट सारे फीचर्स तो डेफिनेटली नहीं मिलेंगे। सो यहाँ पर जो है MIUI में आपको वेराइटी ऑफ फीचर्स मिल जाते हैं, जिनमें यहाँ पर हम बात कर ले आपको यहाँ पर गेम टर्बो मोड देखने को मिल जाता है, जो कि आपकी गेमिंग को हालांकि कुछ बूस्ट नहीं करेगा। यहाँ पर कोई भी गेम टर्बो मोड ऐसा नहीं होता है जो आपके जो है सीपीयू को 835 से डायरेक्ट 855 65 बना देगा। सो ऐसे अपने मन में धारणा जो है उसे निकाल दीजिए। सो यहाँ पर गेम बूस्टर क्या चीज़ में काम आता है कि वो आपके कोई नोटिफिकेशन आ रहा हो या रैम फ्री करना हो तो उस चीज़ को वो मिनिमाइज़ कर देता है या उस चीज़ को जो है हटा देता है वो। क्योंकि बहुत बार क्या होता है जब हम गेम खेल रहे होते हैं कोई नोटिफिकेशन आ जाता है तो हम मर जाते हैं या कुछ ऐसा ऐसा डिले हो जाता है, तो उसकी वजह से जो है यहाँ पर गेम बूस्टर को हम इंस्टॉल करते हैं ताकि हमारे जो ऐप्स वगैरह के नोटिफिकेशन है वो हमें इस टाइम पे डिस्टर्ब ना करें। एंड यहाँ पर जो है रैम फ्री वगैरह करने के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, एफपीएस वगैरह देखने का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर गेम बूस्टर कोई और रॉकेट साइंस नहीं लगाता है। प्लस यहाँ पर आपको वीडियो टूल बॉक्स देखने को मिल जाता है जो कि आपके कुछ थोड़ा बहुत काम आ सकता है। फ्लोटिंग विंडो देखने को मिल जाता है। MIUI 12 के साथ ये नया फीचर लॉन्च हुआ है, ये का, काफ़ी अच्छा लगा मुझे फ्लोटिंग विंडो। आप पीछे बैकग्राउंड में कुछ चला के यहाँ पर कुछ काम वगैरह करना चाहें कर सकते हैं। मल्टीटास्किंग का जो नया वर्जन हम बोल सकते हैं फ्लोटिंग विंडो वो हो सकता है। प्लस आपको यहाँ पर सेकंड स्पेस देखने को मिल जाता है, जैसे विंडोज़ में एक यूज़र बनाते हैं दूसरा यूज़र, वैसे यहाँ पर ये सेकंड स्पेस होता है। मतलब अगर आपने एक स्पेस में अपना पूरा डेटा वगैरह व्हाट्सएप, गूगल पे ये सब डाल रखा है तो आप जैसे ही सेकंड स्पेस बनाएंगे तो वो आपको नॉर्मली स्टार्टिंग से मिल जाएगा। सो उसमें आप दोबारा सारी चीज़ें लॉग इन वगैरह कर सकते हैं। एंड यहाँ पर टोटली अगर किसी को फ़ोन दे रहे हैं थोड़ी देर चलाने के लिए तो सेकंड स्पेस लगा के दे सकते हैं। सो गाइज ये सारे फीचर्स आपको कोई और कस्टम रोम में देखने को नहीं मिलेंगे एक साथ, बट आपको यहाँ पर ये स्टॉक MIUI रोम में देखने को मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बट अगर परफॉर्मेंस इन ऐप के साथ नहीं मिलता है तो अगर किसी को Customization चाहिए, परफॉर्मेंस इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता, तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें काफ़ी अट्रैक्ट करेंगी उस बंदे को। सो गाइस यहाँ पर जो तीसरी चीज़ है वो है यहाँ पर कुछ ना कुछ ये लोग Customization करते रहते हैं। चाहे हम बात कर ले नोटिफिकेशन पैनल की, तो आप देख सकते हैं अभी जो है सस्ता आईफोन का एक लुक देखने को मिल जाता है हमारे इस MIUI 12 के साथ। प्लस आपको यहाँ पर जो है बहुत सारे डिवाइस में जैसे K20 Pro है, वहाँ पर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, जो कि काफ़ी अच्छा लगा मुझे पर्सनली, काफ़ी अच्छा लगता है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। अगर आपके फ़ोन में एमोलेड स्क्रीन है तो डेफिनेटली वैसे ही इन लोगों ने काफ़ी थीम्स प्रोवाइड की है AOD की, तो वो आप ट्राई कर सकते हैं, इवन अपने कस्टमाइज़ करके अपना भी जो है वैसा थीम बना सकते हैं। सो वो ऐसे एक्स्ट्रा फीचर्स जो हैं ये हर MIUI update के साथ या कुछ अपडेट के साथ ऐड करते जाते हैं, जो कि अच्छा लगता है। मतलब यूज़र काफ़ी एक्साइटेड हो जाता है कि हमें ये नोटिफिकेशन मिलेगा, हमारा फ़ोन आईफोन बन जाएगा, उसके बाद अपने को किडनी बेचने की ज़रूरत नहीं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं काफ़ी मतलब कि एक्साइटमेंट एक पैदा कर देती है यूज़र के दिमाग में, तो जिसकी वजह से जो है काफ़ी हाइप बन जाती है। एंड जैसे ही यहाँ पर अपडेट आता है उसके बाद सस्ते नशे हो जाते हैं।
सो गाइस, ये थे वो तीन फीचर्स जो मेरे को पर्सनली पसंद है MIUI ROM में। बट अगर इन फीचर्स के साथ परफॉर्मेंस भी देखने को मिलता तो डेफिनेटली ये जो रोम है काफ़ी फाड़ू रोम बनती। मैं ये इस रोम के कोई खिलाफ नहीं हूँ, बट जो कुछ चीज़ें ख़राब हैं उसको हम ख़राब ही बोलेंगे, अच्छा नहीं बोलेंगे। So guys, I hope so video आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही होगी तो लाइक वाला बटन दबा देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि सबको यहाँ पर जो है इन फीचर्स के बारे में पता चल सके। सो गाइस, इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करेंगे। मिलते हैं ऐसे किसी न्यू इंटरेस्टिंग धांसू फाड़ू वीडियो के साथ। टिल then, जय हिंद, take care and stay fit. So guys, यहाँ पर आज का विचार है, कभी भीड़ को मत देखो कि वो कहाँ जा रही है, भविष्य तुम्हारा है और इसे तुम्हें ही बनाना है, इसलिए दिशा खुद से तय करो।